देखिए क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? If the function is differentiable at one then a by b. जब भी डिफरेंशिएबिलिटी लिखा तो इसका मतलब लेफ्ट डेरिवेटिव राइट डेरिवेटिव के इक्वल होगा, फंक्शन कंटिन्यूअस भी होगा और लिमिट भी एग्जिस्ट करेगी। यानी हम इसमें ये लॉजिक्स लगा सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात करूं एफ डैश की, तो अगर मैं एफ डैश एक्स इसका निकालूं तो मिलता आपको माइनस वन, और वन पे भी निकालते तो माइनस वन मिलता। ऐसे ही इसका डिफरेंशिएशन अगर मैं बोलूं तो ए का जीरो लिखते, इसका लिखते minus one upon root one plus x plus b का होल स्क्वायर, और अगर इसमें मैं वन रख देता तो आप लिखते minus one upon one plus one plus b का होल स्क्वायर। और ये दोनों को आप इक्वेट कर सकते थे क्योंकि डिफरेंशिएबिलिटी बोली है, तो minus one equal to minus one upon root one plus one plus b का whole square, cross multiply minus से माइनस कैंसिल, तो one plus one plus b का whole square equal to one, तो बी वन प्लस बी का whole square equal to zero, तो b equal to minus one. सबसे पहले तो एक बात आ गई, बी की वैल्यू माइनस वन, राइट। अब बी की वैल्यू माइनस वन के बाद आपसे पूछा ए बाई बी, तो आप कैसे निकालेंगे? तो सिंपल, क्योंकि हमें पता है कि differentiable है तो कंटिन्यूअस भी होगा, तो ठीक वन रखने पे ये मिलेगा माइनस वन, यहां रखिए वन, तो a plus cos inverse one minus plus b, तो एक तरह से ये हो गया बेटा minus one minus a equal to cos inverse one plus b. Because b की वैल्यू माइनस वन है तो आप यहां पर minus one minus a equal to लिख सकते हो cos inverse zero, and cos inverse zero होता है पाई बाई टू, तो ए का वैल्यू भी आ गया minus one minus pi by two. अब ए भी निगेटिव है, बी भी निगेटिव है, तो रेशियो पॉजिटिव होना चाहिए। इसमें निगेटिव है, इसमें निगेटिव है, इसमें निगेटिव है, ये नहीं होंगे, तो ये आंसर हो गया। बाकी आप डिवाइड करते हैं तो ये कॉमन ले लेते हैं, अपॉन माइनस वन कैंसिल, तो two plus pi upon two is a right answer. Note कर लीजिए।